Kya Khatron ke khiladi है स्क्रिप्टेड? लास्ट ईयर के कंटेस्टेंट ने एक ऐसी स्टेटमेंट दे दी है, एक ऐसी बात बोल दी है उनके रीसेंट इंटरव्यू में, जिसके चलते सोशल मीडिया पर अभी भी इस बात का बज़ है। आपको बता दें क्या कुछ है हो रहा, किसका स्टेटमेंट है ये, क्या स्टेटमेंट है ये, और जिसके चलते सोशल मीडिया पे आज के दिन भी क्या कुछ हो रहा है। आप देख रहे हैं Fifafooz, मैं हूं आपकी होस्ट एंड दोस्त वेदांगी कर्णिक। आपको बता दें कि Khatron ke khiladi सीजन 12 के लिए केप टाउन में मुनव्वर के अलावा बाकी सारे कंटेस्टेंट्स ऑलरेडी है, शूटिंग शुरू हो चुकी है, पहला टास्क भी जो है, पहला स्टंट भी इनका हो चुका है, जिसके चलते अब जो है सोशल मीडिया पर काफ़ी ज़्यादा बज़ खतरों के खिलाड़ी का दिखाई दे रहा है। अभी इसी के बीच आपको बता दें कि पिछले साल के जो कंटेस्टेंट रह चुके हैं सौरभ राज, इनसे जब खतरों के खिलाड़ी को लेकर एक सवाल पूछा गया था उनके एक इंटरव्यू में, जिसके बाद उन्होंने जो जवाब दिया उसके बाद सभी को एक बहुत बड़ा झटका लगा। वेल, शोज़ जैसे Bigg Boss हो या बाकी जो शोज़ होते हैं, हमेशा ऐसा कहा जाता है कि इसमें कुछ ना कुछ फिक्स्ड Winner होता है, कभी बायसनेस होता है, आ, कभी किसको टिकाना चाहिए किसको नहीं टिकाना चाहिए, इस तरीके से भी बातें होती है। और you know genuine जो Winner है वो Winner नहीं बन पाता। ऐसे कई सारे शोज़ को लेकर कई सारे बार स्टेटमेंट्स आ चुके हैं, इसमें कोई दो राय नहीं। लेकिन कितना सच है कितना नहीं, इन reality इसके बारे में कोई भी कभी भी कुछ भी नहीं बोला है। सौरभ राज जो है, जो पिछले साल खतरों के खिलाड़ी सीजन 11 का हिस्सा रह चुके हैं, उन्होंने भी आ, अपने एक रीसेंट इंटरव्यू में जब उनसे पूछा गया था कि क्या खतरों के खिलाड़ी एक scripted show है, तो उसके बाद उनका जो जवाब है उसके चलते फिलहाल भौकाल मचता हुआ नजर आ रहा है। उन्होंने कहा कि मैं अनश्योर हूँ कि इस साल कौन-कौन से कंटेस्टेंट्स पार्टिसिपेट कर रहे हैं। हाँ, मैं कुछ लोगों को जानता हूँ लेकिन इतना पर्सनली तो नहीं जानता, लेकिन मुझे पता है जो जो कंटेस्टेंट्स पार्टिसिपेट कर रहे हैं इस सीज़न में, आ, मुझे पता है हर एक जन काफ़ी अच्छी तरीके से परफॉर्म करने वाला है, वो उनका बेस्ट देंगे एंड स्टंट के मामलों में I am sure काफ़ी अच्छा करेंगे। पर मैं ये भी ज़रूर बताना चाहूँगा, एक एडवाइस देना चाहूँगा सबको कि please take care of the content too, क्योंकि खतरों के खिलाड़ी हैशटैग कंटेंट के खिलाड़ी, तो इस तरीके से होता है। तो ये बात मैं सारे कंटेस्टेंट्स को बताना चाहूँगा, इस तरीके से सौरभ ने बात की। अब उन्होंने ये कुछ टाइम पहले बोला है, लेकिन अभी अगर सोशल मीडिया की बात करें, अभी भी लोग इसी के बारे में बात करते हुए नजर आ रहे हैं। कोई कह रहा है तो क्या इसका मतलब यह है कि इस बार भी कलर्स का फेस ही जीतेगा, तो कोई कह रहा है तो क्या इसका मतलब ये है अगर सौरभ ने जो कहा वो सच निकला तो पक्का Bigg Boss वालों में से ही कोई ना कोई जीतेगा। तो कोई कह रहा है अब मुझे लगता है कोई ना कोई फेवरेट बहू को ही जिताएंगे या फिर तो कलर्स के चेहरे को। तो कोई कह रहा है यार इस शो में पार्टिसिपेट करना है क्यों, मैं तो चाह रहा था कि मेरा फेवरेट पार्टिसिपेट करे, लेकिन अगर इन्होंने जिता दिया रुबीना को, प्रतीक को या निशांत को, तो मेरा तो गुस्सा टूटना है। मुनव्वर फॉर द विन या फिर श्रुति, दोनों में से कोई भी जीते मुझे चलेगा। तो कोई कह रहा है नहीं नहीं ऐसा हो नहीं सकता, It can not be scripted. Task होते हैं, स्टंट्स होते हैं, स्टंट अच्छे से नहीं किया तो टिकेंगे ही नहीं। तो I don't think it is fixed और बायस्ड एट ऑल। सो इस तरीके से मल्टीपल रिएक्शंस लोगों से आ रहे हैं, मिक्स्ड रिएक्शंस आ रहे हैं। ज़्यादातर लोग इसे ऑलरेडी scripted show बता रहे हैं कि इस शो में आपको कंटेंट भी देना पड़ेगा, कंटेंट नहीं दिए तो आप बाहर हो जाओगे। जिस तरीके से सौरभ ने अपने रिसेंट इंटरव्यू में कहा है, उसके ऊपर कई सारे लोग बात कर रहे हैं, तो कुछ लोग कह रहे हैं नहीं, because it's a stunt based show. Doubtful है कि इसमें अगर आप परफॉर्म नहीं करोगे तो आप चले जाओगे, तो कोई बचाएगा ही कैसे आपको। इस तरीके से दोनों साइड से बातें हो रही है। आपको क्या लगता है, आपका दिल क्या कहता है, कमेंट से बताइएगा। I see you soon.